वन आज हम कर रहे हैं chapter number thirteen of class eight science sound chapter की रीडिंग। तो शुरू करते हैं। जब हमारे स्कूल में हमारा कोई पीरियड ख़त्म होता है तो हमें कैसे पता चलता है, और हमारे घर में अगर कोई डोर बेल बजाता है या फिर खटखटाता है हमारा दरवाज़ा, तो हमें कैसे पता चलता है कि कोई बाहर आया है। और हम कहीं पे बैठे होते हैं तो हमारे पीछे से कोई आ रहा है तो हमें उसके फुटस्टेप से कैसे पता चल जाता है कि कोई आ रहा है। तो हम जब हाइड एंड सीक का गेम खेलते हैं तो उसमें एक पर्सन दूसरे पर्सन को पकड़ता है, लेकिन उसकी आंखें तो बंधी हुई होती है, तो वो साउंड की वजह से जो उसके पास होगा वह उसको पकड़ लेता है। तो जो साउंड है वो हमारे लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये जो साउंड है ये हमें एक दूसरे से कम्युनिकेट करने में हेल्प करता है। जो साउंड है वो बहुत ज़्यादा वेराइटी की होती है, है ना। और हमें इन्हीं साउंडों की जो वेराइटी ऑफ साउंड्स है उनकी लिस्ट बनानी है। हम अब म्यूज़िक रूम में जाते हैं तो हम साउंड सुनते हैं, जैसे कि फ्लूट, तबला, हारमोनियम की, जैसे थर्टीन पॉइंट वन में दिया हुआ है, है ना। तो साउंड जो है वह कैसे प्रोड्यूस होती है और ये एक जगह से दूसरी जगह कैसे ट्रैवल होती है और हम इस साउंड को कैसे सुन पाते हैं, इसी चीज़ों के बारे में हम आज इस चैप्टर में पढ़ेंगे। तो साउंड जो है वो वाइब्रेशन से प्रोड्यूस होती है, वाइब्रेटिंग बॉडी से। तो हम अपने स्कूल बेल को टच करके देखो, जब वो वाइब्रेट नहीं हो रही होती है तो हम क्या फील करेंगे, बिल्कुल साइलेंट है, बिल्कुल कुछ नहीं हो रहा। लेकिन जब वो प्रोड्यूस करेगी साउंड, मतलब जब वो प्रोड्यूस कर रही होगी साउंड, तो छू के देखो तो आपको वाइब्रेटिंग फील होगी, है ना। तो जो वाइब्रेशन है वो क्या होता है, जब एक चीज़ जो ऑब्जेक्ट है वो इधर उधर मूव करे, ऊपर नीचे जो मूव करती है जो चीज़, उसे हम वाइब्रेशन करते हैं, जैसे कि हमने क्लास सेवन्थ में पढ़ा था। और ये जो वाइब्रेशन जो होती है, जब ये वाइब्रेट करती है किसी चीज़ को तो एक साउंड प्रोड्यूस होती है। आगे है तो हमने पता चल गया कि वाइब्रेशन से एक ऑब्जेक्ट जो है साउंड को प्रोड्यूस करता है। सम केसेस में क्या होता है, जब चीज़ें वाइब्रेट करती हैं, लेकिन कई कई बार क्या होता है हमें वाइब्रेशन दिखती नहीं है, आवाज़ तो सुनाई देती है लेकिन वाइब्रेशन जो है वह दिखती नहीं है सम केसेस में। ऐसा क्यों होता है? तो देखो एक लिस्ट बना लो म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स की, है ना, जो कि टेबल थर्टीन पॉइंट वन में एग्जांपल्स दिए हुए हैं उनके, है ना। तो ये हमने लिस्ट बना लेना आप, ठीक है। तो बहुत सारे हमने आपने कुछ इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह मतलब देखे होंगे, जैसे घातम, मडपॉट या करताल या चांबल, मंजीरा जिसे कह देते हैं, ये आपने देखे होंगे जो कंट्री में मेनली साउंड प्रोड्यूस यानी गाना बजाने के लिए यूज़ करे जाते हैं। देखो ऐसे होते हैं वो, है ना। तो आगे हैं साउंड प्रोड्यूस बाय ह्यूमन, जो साउंड है वो ह्यूमंस के द्वारा प्रोड्यूस होती है। तो जब आप कोई भी आवाज़ निकालते हो तो आप अपने गले पे हाथ रख के देखो, हम ना हाथ रख के देखो तो आपको थोड़ी वाइब्रेशन सी फील होगी, है ना। तो वो जो वाइब्रेशन सी आपको फील होगी, देखो ऐसे करके देखना, है ना, तो वो हमारा वॉइस बॉक्स या फिर लैरिनेक्स कह देते हैं उसे, वो होती है। तो ये जो वॉइस बॉक्स और लैरिनेक्स होती है, इनके अंदर दो पाइप्स होती है, है ना, जो हमें हेल्प करती है बोलने में। इन्हें हम वोकल कॉर्ड्स कह देते हैं। इनके बीच में एक पाइप सी होती है जि, जिसे हम विंड पाइप कहते हैं। जब हम उस विंड पाइप से हवा बाहर निकालते हैं तो वो क्या करती है विंड पाइप, जब हवा बाहर निकलती है तो हमारा साउंड प्रोड्यूस होता है। तो ये जो हवा है ये हमारे लंग्स से बाहर निकलती है और जब ये दो वोकल कॉर्ड्स है जब ये पतले हो जाते हैं तो हमारी जो साउंड है वह तरह तरह की निकलती है। जो साउंड है उसे मीडियम की नीड होती है प्रोपागेशन के लिए। हाँ, अगर हम अपने फ्रेंड को दूर से कॉल करते हैं तो हमारा जो फ्रेंड है वो सुन लेता है। ऐसा क्यों होता है? ये किसकी वजह से होता है? हमारे प्रोपागेशन, मतलब हमारी साउंड जो हम करते हैं। तो ये साउंड कैसे होती है हमारी प्रोड्यूस? देखिए, अगर हम ज़ोर से बोलते हैं तो ज़ोर से जब हम बोलते हैं तो हमारा जो साइड का जो दूर जो खड़ा हमारा फ्रेंड होता है वो सुन लेता है अगर हम ज़ोर से बोलते हैं। अगर हम धीरे से अपने मन में बोलेंगे तो वो नहीं सुन पाएगा। अगर हम किसी टम्बलर जो है उसमें से या फिर कुछ और भी उसमें से अगर पूरी एयर निकाल दे, है ना, तो हमें क्या पता चलता है कि उसमें से बिल्कुल उसे जितना मर्जी वाइब्रेट कर लो कोई साउंड प्रोड्यूस ही नहीं होगी अगर उसमें से हवा है जो पूरी निकल जाती है, है ना। तो इन्होंने हमें क्या बताया कि जो सॉलिड है उसमें साउंड प्रोड्यूस होती है। अब ये जो वाटर में भी साउंड प्रोड्यूस होती है। अब पहेली कहती हैं कि डॉल्फिन और वेल्स, इसे अब समझ आए कि डॉल्फिन और वेल्स कैसे कम्युनिकेट करते हैं वाटर में एक दूसरे से, है ना। अब अपने फ्रेंड के साथ एक एक्टिविटी परफॉर्म कीजिए। आप टेबल पे अपना कान रख लिया, अपने रख लीजिए और अपने फ्रेंड को नीचे से खरोचने के लिए कहिए। तो जब आपका फ्रेंड खरोचेगा तो आपको एक साउंड सी सुनाई देगी। और ये जो गेम है आपने अपने फ्रेंड के साथ बहुत बार खेला होगा, जो कि आपने पीछे क्लासेस में पढ़ा था, है ना। तो वही है साउंड थ्रू ईयर्स। हम जो साउंड है अपने कानों के द्वारा ही तो सुनते हैं। हमने बहुत बार सुना है कि हम अपने कानों से जो है साउंड सुनते हैं। तो जो साउंड है जब वो हमारे कान के अंदर एंटर होती है, है ना, तो जब वो एंटर होती है तो वो हमारे ईयर ड्रम में जाती है। और ईयर ड्रम में जब वह जाती है तो उससे हमें आवाज़ सुनाई देती है। देखो हमारा ईयर ड्रम ऐसा होता है, ये येलो कलर का दिख रहा है ना, ये देखो, हाँ, तो ये हमारा ईयर ड्रम होता है। जो ईयर ड्रम होता है वो रबड़ की तरह ही दिखता है और ये ईयर ड्रम अंदर लेकर जाता है साउंड को, उसके बाद फिर हमारे ब्रेन को ये सिग्नल देखता है। Amplitude, time period and frequency of vibration. Amplitude क्या होता है और टाइम पीरियड और फ्रिक्वेंसी वाइब्रेशन की। तो वाइब्रेशन क्या होता है वो तो हमें पता ही था, उसको ऑस्किलेटरी मोशन भी कह देते हैं। तो जो ऑस्किलेटरी मोशन है, है ना, तो देखिए जब भी कोई साउंड प्रोड्यूस होती है, मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। ये हमारा बॉक्स है, इसको मैंने वाइब्रेट करा, मतलब इसे हिलाया, तो ये जो वाइब्रेशन हो रही है इसकी, तो मान लीजिए ये एक सेकंड में बीस बार वाइब्रेट कर रहा है। कितनी बार? बीस बार जो ये वाइब्रेट कर रहा है, बीस टाइम्स। तो देखिए हर्ट्ज क्या होता है, ये क्या करता है, हमारे ऑस्किलेटरी में जितनी बार वाइब्रेशन होती है सेकंड में उसको मापता है कि इसमें कितनी बार वाइब्रेशन हुई है। तो जितनी, देखिए अगर इस बॉक्स में ट्वेंटी बार वाइब्रेट हुआ है एक सेकंड में, तो हम क्या कहेंगे कि ट्वेंटी बार हर्टेज हुआ है। हर्टेज का मतलब एच जेड उसका सिंबल हो गया छोटा, तो उसमें बीस बार हर्टेज हुआ है, इसको हम ऐसे कर देंगे। तो एम्पलीट्यूड और फ्रिक्वेंसी दो इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़ है साउंड की, लाउडनेस और पिच। आगे है तो देखिए लाउडनेस, अब मैं आपको एक और चीज़ बताती हूँ। जो हम नॉर्मल ब्रीथिंग करते हैं वो हमारी दस डीबी होती है, और जबकि हम जो सॉफ्ट बोलते हैं वो थर्टी डीबी होती है, और जो हमारी नॉर्मल कंजर्वेशन होती है वो सिक्सटी डीबी होती है, और जो ट्रैफिक में होता है वो सेवेंटी डीबी होती है, और एवरेज फैक्ट्री में कितना होता है एट्टी डीबी। ये हमें बताया गया है कि साउंड में कितनी कितनी वो आवाज़ें सी होती है। अगर कोई चीज़ एट्टी डीबी से ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस कर रही है तो वो हमारे लिए हार्मफुल है, है ना। तो जो आवाज़ अगर कोई लाउड से बोलेगा तो हमें वो आवाज़ लाउड ही सुनेगी, और अगर वो धीरे से बोलता है कोई बंदा आवाज़ तो हमें वो धीरे ही फील होगी। तो देखिए जो फ्रिक्वेंसी है वो दो तरह की डिटरमाइन करी गई है, शिरनेस और पिच। शिरनेस देखिए क्या होता है, शिरनेस वो होती है जिनकी आवाज़ चुभती नहीं है, कईयों की आवाज़ चुभने लग जाती है, और पिच जिनकी आवाज़ भारी होती है, जैसे लड़कों की आवाज़ बहुत ज़्यादा भारी नहीं होती वैसी। अगर हम किसी ड्रम को बजा के देखें तो ये जो ड्रम जो अपनी साउंड प्रोड्यूस कर रहा है, तो जो ये साउंड प्रोड्यूस कर रही है ये बहुत ज़्यादा भारी है, और जबकि जो सीटी है वो बहुत ज़्यादा देखिए कितनी पतली होती है, है ना। ये हमारी सीटी की आवाज़ होगी। और वैसे ही हम एक बर्ड के एग्जाम्पल ले तो ये जो बर्ड होता है इसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा क्या होती है, तीखी सी होती है, और जबकि एक लॉयन की जो आवाज़ होती है वो बहुत ज़्यादा भारी होती है, हमने सुनी ही होगी कई कई बार। तो आगे है audible and inaudible sounds. Audible and inaudible sounds क्या होता है, अब देखिए एक बंदा बीस एच जेड जो होता है, बीस बीस हैजेट्स जो होती है उस साउंड से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड के एच जेड तक सुन सकता है किसी आवाज़ को। उसके अंदर इतनी होती है कि वो बीस एच जेड से लेकर बी ट्वेंटी थाउजेंड, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में ट्वेंटी के एच जेड लिख देते हैं, इतनी आवाज़ सुन सकता है, है ना। लेकिन बंदा जो है वो ट्वेंटी के एच जेड से ज़्यादा आवाज़ क्यों नहीं सुन सकता? क्यों? क्योंकि फिर उसके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है उसको सुनना। तो जो डॉग्स होते हैं ना, डॉग्स वो इस आवाज़ को सुन लेते हैं, इसलिए जो पुलिसमैन होते हैं वो डॉग्स को अपने साथ रखते हैं किसी भी केस में। नॉइस और म्यूज़िक, तो हमें पता है नॉइज़ वही होती है जो गंदी सी साउंड नहीं होती, जो क्लासरूम में साउंड प्रोड्यूस होती है, तो बच्चे शोर मचाते हैं, उसको ही हम नॉइज़ कहते हैं। और जो अनप्लीजेंट साउंड्स होती है उनको ही नॉइज़ कह देते हैं हम।
और म्यूज़िकल साउंड वो होती है जो म्यूज़िक होती है ना, म्यूज़िक वगैरह, हारमोनियम वगैरह जो साउंड प्रोड्यूस करते हैं उन्हें हम कह देते हैं म्यूज़िकल साउंड। ये जो म्यूज़िकल साउंड है ये तब बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो जाता है जब इनकी जो आवाज़ होती है वो बहुत ज़्यादा टाइट सी प्रोड्यूस होती है। नॉइज़ पोल्यूशन क्या होता है? एयर पोल्यूशन के बारे में तो आपने सुना ही होगा, लेकिन आपने नॉइज़ पोल्यूशन के बारे में सुना है? तो जो नॉइज़ पोल्यूशन होता है वो तब क्रिएट होता है जो गाड़ियों में हॉर्न वगैरह होते हैं। तो ये जो हॉर्न वगैरह जो बजते हैं इनसे क्या हमारे कानों में दर्द होने लग जाता है। टीवी का आवाज़ ज़्यादा होगी, क्रैकर्स बजेंगे, मशीन्स होगी, लाउड स्पीकर्स अगर बजेंगे तो हमारे कान दर्द करने लग जाते हैं कई कई बार। तो इन नॉइज़ पोल्यूशन को रोकने के लिए हमारे पास भी बहुत ज़्यादा तरीके होते हैं, लेकिन इनसे क्या होता है कि हमारा हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है, स्लीप में प्रॉब्लम आ जाती है, एनएक्सटी हो जाती है इससे पर्सन की। तो इसे रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए, व्हीकल्स में जो हॉर्न होते हैं उनको कम से कम यूज़ करना चाहिए और जो इंडस्ट्रीज़ वगैरह लगी होती है उनमें नॉइज़ कम होना चाहिए। और जो मश होम अप्लायंस है, जो चाकू हो गया या फिर कोई भी बर्तन हो गया, उनको ज़्यादा से ज़्यादा उनमें नॉइज़ कम होना चाहिए। और हमें क्या करना चाहिए, जो ट्रीज़ नहीं होते अपने घर के पास जो ट्रीज़ हो उन्हें लगाना चाहिए ताकि जो नॉइज़ है वो हमारे घर तक ज़्यादा ना आए। हियरिंग इम्पायरमेंट ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। देखिए कई बंदों को क्या होता है, सुनने में प्रॉब्लम होती है, तो उन वो कौन से लैंग्वेज यूज़ करते हैं, इशारों वाला, है ना। तो जो वो इशारों वाला जो लैंग्वेज यूज़ करते हैं उनसे वो क्या करते हैं, अपने दूसरों को समझ पाते हैं, है ना। तो अब डॉक्टर्स ने उनका भी इलाज ढूंढ लिया है, बट ज़्यादा से ज़्यादा यही कहा जाएगा कि इन्वायरमेंट को सही रखिए तभी नॉइज़ पोल्यूशन कम होगा, है ना।
अभी के लिए यही, मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में नेक्स्ट वीडियो के साथ। तो अभी के लिए गुड बाय।